अब student coordinate geometry का concept थोड़ा और deep में समझने के लिए आज हम exercise 3.1 को देखेंगे देखिए first question का student how will you locate your table lamp on the study table अब यह हमें consider कर लेते हैं study table है how will you locate the study lamp आपका एक table है यहाँ एक study lamp रखा है अब यहाँ अगर study lamp रखा है तो हम इसको माल लेते हैं यहाँ पर एक छोटा सा में try करता हूँ drawing मेरी इतनी अच्छी नहीं है फिर भी देखिए मैं कोशिश करता हूँ यह study lamp पर हम माल लेते हैं ठीक है अब इस study lamp का इस जो vertical line है age है table की उस से हम distance माल लेते हैं जैसे कोई भी distance आप माल लेते हैं यह है फाइव सेंटिमीटर ओके अब यह vertical ages का distance फाइव है अब यह horizontal से देखते हैं कितना है हम माल लेते हैं करीब है यह 12 cm ओके यह 5 है यह 12 है तो अब यहां पर जो study lamp पर और जो विक्ती यहां खड़ा है अगर माल लीजे मैं यहां हूँ यहां से मैं इसको देखता हूँ coordinate तो यहां से इसकी coordinate जो इसको देखेंगे तो यह horizontal है horizontal पर आपने क्या देखा है कि यहां पर जो हम moment करते हैं वो x-axis बताता है और यहां जो करते हैं y तो इस तरफ x किया ओके student और इस तरफ y यहां x यहां y तो इसके coordinate इसके हिसाब से क्या हो जाएंगे 5,12 यहां से जो लेक्ती देखेगा उसके coordinate से होगे 5,12 क्योंकि horizontal जो यह distance है वो x पर है लेकिन y से है तो हम इसको एक concept हमें क्या समझने को मिला यहां पर student आप देखी है question easy है लेकिन you try to learn the concept आपको concept क्या समझने को मिला कि जो 5 है एक्षिसा वो है क्या actually distance from y axis एक्षिसा की definition क्या होगी on the x axis we are moving on the x axis but distance from the y axis y axis से जिदनी दूरी है यह वाली y axis से दूरी है इसकी 5 partition plane पर यही में दिखा रहा हूँ तो यह एक्षिसा है तो यह y से जो distance से वो कहलाता है एक्षिसा तो इसके coordinate हो गए 5 अब यहाँ से जो horizontal table का age है वहाँ से कितनी दूरी है इसकी 12 तो मालब यह दूरी कैसी है ऐसी तो यह है 12 यहाँ पर तो इसलिए इसके coordinates हो गए 5 12 अब यहाँ में क्या सीचने को मिला 12 जो ordinate है उसकी definition क्या हो जाएगी देखते है ordinate कैसे मिला में? x-axis से दूरी मिला horizontal line से दूरी यह horizontal line से दूरी यह क्या है? ordinate तो ordinate क्या है? distance from x-axis है वो y-coordinate y वाला ordinate लेकिन वो distance कहां से ले रहा है? x-axis से जो दूरी है वो क्या बतारी हमारा y वाला coordinate और y-axis से दूरी है वो क्या बतारी है? x वाला coordinate यानि एपसिस सा यह हो गया आपका एपसिस सा distance from x-axis y-axis and this is the ordinate distance from x-axis तो यह learn करने को मिला अब यह बूल रहा है कि दोनों तरफ से अगर हम यहां से देखें तो अलग है देखिए टेबल है बलब हर विक्ति के लिए location अलग होगी मैं यहां से देखूँगा तो यह है अब मैं मालों यहां आ जाता हूँ यहां तो दूसरा विक्ति खड़ाए अब इधर से देखेगा वो तो इसके लिए यह वाला क्या हो जाएगा y-axis और यह क्या हो तो अब reference point इसके लिए क्या हो जाएगा देखिए instrument यहां से यह देख रहा है इसके लिए x-axis है horizontal तो यह 12 और ऐसे खड़े में vertical यह कितना है y तो इसके लिए coordinates हो जाएंगे 12,5 इसके लिए 5,12 है और लेकिन इसके लिए 12,5 क्योंकि उसने अपनी position चेंज कर ली this is x and this is y,12,5 Okay student तो यह first question से आप concept को समझिए तो आप second question देखें अब student second question देखिए इसी एक size का 3.1 का कि इसमें roads जो है cross roads है एक north-south direction और एक east-west एक दूसरे को cross कर रही है और इसमें streets हैं कुछ streets 5 streets north-south है इनी roads के parallel और 5 street east-west है जिसको हम भी बना रहे हैं और इसमें अपने को कुछ particular points locate क सामने अब student देखिए यह जो north-south और east-west तो यह तो direction है इनी direction में north-south पे कितनी streets है street 1,2,3,4,5 तो यह होगी street 1,2,3,4,5 और ऐसे ही north-south में 1,2,3,4,5 east-west में भी 1,2,3,4,5 अब देखिए student question में क्या कह रहा है कि second street जहां से देखिए north-south direction की second street north-south direction की मिलब north-south direction ऐसे है 1,2 यह वाली second street और fifth street east-west direction की east-west वाले की 1,2,3,4,5 तो हम इसको मिलाएं तो क्या हो गया यह तो इसके coordinate हो जाएंगे 2,5 जो question के अंदर दिया है कि second street east-west यानि क्यों कौन सी direction में चला x-axis में और fifth vertical यानि की y-axis पे north-south direction में इसके coordinate 2,5 अब student first part question का हम देखते हैं third देखिए क्या दिया है इसको मैं focus कर रहा हूं first part को third street of the north-south direction तो north-south direction की third street 1,2,3 और fourth street किसकी हो गई east-west direction की fourth street east-west direction की यह होगी अपना point this is the point देखिए 1,2,3 यह 1,2,3 किस direction में चले x-axis horizontal तो यह कौन बता रहा है हमको 1,2,3 यह this one जो north-south वाली अब इस पे कितना चले हम 1,2,3,4 तो इसके coordinates क्या हो जाएंगे देखिए student 3,4 अब second part इसी का ultra बोल रहा है वो fourth of the north-south direction 1,2,3,4 4 किसका हो गया north-south direction का और 3 किसका east-west का यह north-south का और यह east-west का 3 1,2,3 तो यह कौन सा हो जाएगा देखिए student 4,4 हो गया अपना x-axis पे,3 तो यह हो गया this one 4,3 4 कैसे चले हम 1,2,3,4 east-west पर और north-south में किस्चा चले 1,2,3 तो यह हो गया 4,3 Okay student तो यह हो गया आपका question में दिया हुआ है और यह question का first part का direction और यह second part का coordinate, first part का coordinate second का अब यहां सबसे महत्तपूर्ण समझने की बात क्या है देखिए वो question पूछ रहा है क्या यह एक ही है यह एक नहीं है देखिए 3,4 का अलग point है 4,3 का अलग point है अब देखिए student इससे हमें एक concept important समझने को मिलता है कि question में जैसा पूछ रहा है कि क्या इनकी location सेम है तो इनकी location देखिए same नहीं है 3,4 is not equal to 4,3 3,4 is not equal to 4,3 इसकी position अलग है इसकी position अलग है तो महला coordinate geometry में हमारा basic concept क्या हो गया xy और yx आपस में equal नहीं होते ध्यान रखना है इसा नहीं सुचना है यह xy यह yx है equal तो MCQ concept और ready हो गया आपका क्योंकि MCQ questions है इस बार तो आपको basic concept बहुत strong करना है xy is not equal to yx when x is not equal to y जब यह आपस में equal नहीं है तो यह आपस में यह भी equal नहीं होगी okay student यह एक बहुत important concept है जो इससे आपको सीखने को मिला तब अगले पार्ट में हम exercise 3.2 के साथ और basic concept को strong करेंगे तब तक ध्यान दीजिए revision जरूर करेंगे